तो चलो बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो कि बेसिकली इसमें क्या है कि एक इनसाइड ए यूनिफॉर्म एस्पीयर है, ये सॉलिड एस्पीयर है, ठीक ना, सॉलिड एस्पीयर है, और इस एस्पीयर के अंदर हमने एक कैविटी क्रिएट की है, इसकी डेंसिटी रो है एंड एस्पीयर जो एक कैविटी क्रिएट किए हैं, तो ग्रेविटेशनल फील्ड स्ट्रेंथ जी निकालना इनसाइड द कैविटी। तो चलो सबसे पहले सॉलिड एस्पीयर है, तो सॉलिड एस्पीयर के से सेंटर से आप फार्मूला पढ़े होंगे, सॉलिड एस्पीयर के सेंटर से आर डिस्टेंस पर, यहाँ पर आर डिस्टेंस पर अगर जाओगे तो इस आर डिस्टेंस पर ग्रेविटेशनल फील्ड की डायरेक्शन इधर होती है, ग्रेविटेशनल फील्ड की डायरेक्शन इधर होती है, उसको मैं ई से डिनोट कर देता हूँ। और पोजीशन वेक्टर अगर देखो तो आर इधर है, दोनों में थीटा 180 डिग्री है। और इसकी जो मैग्नीट्यूड होती है आप सब पढ़ के आए होगे, G mass of the sphere small R capital R की पावर क्यू। तो अगर इसको वेक्टर में लिखोगे तो is equal to minus G M small R vector, ये कैपिटल आर की पावर क्यू पोजीशन वेक्टर। ये क्या है भाई, ये जो है ग्रेविटेशनल फील्ड है inside the solid sphere at distance R, ठीक है। तो मास को मैं लिख सकता हूँ, mass is equal to volume multiplied by density होता है, तो मास को मैं लिख सकता हूँ यहाँ से four by three pi R cube और मल्टीप्लाइड बाई डेंसिटी रो। तो ये जो मास है, इस मास को मैं यहाँ पे रख दूँ तो ये जो फार्मूला है वो डेंसिटी के टर्म में दिखने लगेगा। तो ग्रेविटेशनल फील्ड ई को ई से डिनोट कर दिया हूँ मैं, माइनस कैपिटल जी आर की पावर क्यू, मास की वैल्यू मैं रख देता हूँ four by three pi capital R cube density rho और ये पोजीशन वेक्टर आर। तो यहाँ से तुम देखोगे कि कौन किसको कैंसिल कर दिया, तो आर क्यू ने आर क्यू को यहाँ से कैंसिल कर दिया, तो माइनस फोर पाई जी और यहाँ से रो और divided by three position vector R और that is the gravitational field. मतलब पोजीशन वेक्टर और ग्रेविटेशनल फील्ड आपस में अपोजिट होंगे, ये डेंसिटी के टर्म में होता है। सॉलिड एस्पीयर, याद रखना सॉलिड एस्पीयर के इनसाइड इसकी डायरेक्शन अंदर होगी, सेंटर की तरफ होगी और पोजीशन वेक्टर सेंटर से दूर होगा। तो चलो जब कैविटी क्रिएट कर दिए हो, यहाँ पर देखो इस इक्वेशन को क्या करना हमें याद रखना, four by three four, four by three pi rho capital G R की पावर क्यू। ये कैविटी है ग्रीन वाला, ये जो है यहाँ पर आप देख रहे हो, तो ये जो ग्रीन वाला है ये मैंने कैविटी क्रिएट कर दी है। तो इस कैविटी का सेंटर, इस कैविटी का सेंटर इस स्पीयर का सेंटर सी वन है और इस कैविटी का सेंटर सी टू है, तो ये जो वेक्टर है वो आर एल वेक्टर है, ऐसा इन्होंने ये कह रहे हैं, ठीक है। The question is already given कि ये आर है, तो यहाँ से ये जो वेक्टर है उसको मैं पोजीशन वेक्टर आर वन बोल देता हूँ और ये पोजीशन वेक्टर मैं आर टू बोल देता हूँ, और इस कैविटी के अंदर इनसाइड, समझ रहे ना, नहीं आया समझ में, देखो फिर से समझाता हूँ। इस कैविटी के अंदर यहाँ पे ये कैविटी हमने क्रिएट कर दिया है, तो यहाँ से मैं एक अच्छा खासा स्फीयर के अंदर एक अच्छा खासा कैविटी क्रिएट कर देते हैं। तो ये कैविटी रहा अपना, तो ये रहा कैविटी, और ये इस, इसका सेंटर सी वन है, और ये जो सेंटर है cavity, this is the cavity, cavity का सेंटर ये, ये वाली जो वेक्टर है वो वेक्टर एल है भाई, और ये सेंटर सी टू है, और हियर इज ए पॉइंट, यहाँ पर पॉइंट पी है जो कि इस कैविटी के अंदर है यार। तो इस कैविटी के अंदर ये जो पॉइंट है, तो अगर अच्छे से देखोगे इस कैविटी के अंदर वाले पॉइंट पर, तो यहाँ पर इस पॉइंट पर सेंटर सी टू, कैविटी के सेंटर से इसका जो पोजीशन वेक्टर है उसको मैं आर टू बोल देता हूँ, और जो स्फीयर के सेंटर से ये वाली जो वेक्टर है दैट इज वो पॉइंट, इसको मैं आर वन बोल देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से तुम देखोगे ट्रायंगल लॉ से ये जो पॉइंट पी है, तो पॉइंट पी पर जो नेट फील्ड होगा वो कितना होगा, जब कैविटी नहीं बनी थी, दिस इज द स्फीयर, ये क्या है भाई, स्फीयर है, और ये क्या चीज़ है, ये है कैविटी, तो ये कैविटी है और ये स्फीयर है। तो जब ये पॉइंट नहीं बना था, वेन, हाँ, जब ये कैविटी नहीं बना था तो वहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड ई रहा होगा। अब जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जो आएगा, electric field due to sphere, electric field due to sphere, मतलब जब स्फीयर का इलेक्ट्रिक फील्ड था, जब वो कैविटी नहीं था, अब कैविटी हो गया तो माइनस कर देंगे इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक फील्ड याद आ रहा है, ये ग्रेविटेशनल फील्ड होगा, ग्रेविटेशनल फील्ड, ये ग्रेविटेशनल फील्ड हो जाएगा, gravitational field due to cavity, due to cavity, ठीक है। तो ये कैविटी, इसका मतलब ये हुआ कि अब वहाँ पर जो नेट फील्ड बचेगा बच्चों, नेट फील्ड वो कैविटी स्फीयर का फील्ड माइनस ये स्फीयर जब कैविटी नहीं बनाता तब का है, और कैविटी का फील्ड मैं इसे डिनोट कर देता हूँ ई टू से। तो अब हाँ यहाँ पर देखोगे जो, तो जब स्फीयर नहीं बना था तो ई वन की वैल्यू, ये ई वन की वैल्यू थी इतनी, ये इस एक्सप्रेशन का मैं यूज करता हूँ किसी सॉलिड स्फीयर के अंदर, तो minus four pi rho capital G by three और ये आर वन वेक्टर, ठीक है, और माइनस साइन अपने फार्मूले से यहाँ से, और E two vector, E two vector मतलब कैविटी के अंदर, तो minus four pi rho capital G by three और ये आर टू, तो ये आर टू वेक्टर यहाँ से, तो यहाँ से अगर आप देखोगे तो ये जो चीज़ है यहाँ से आर टू वेक्टर है और आर वन वेक्टर, अब कुछ नहीं करना है इनको हमें, ये क्या रखा हूँ भाई, ये इनसाइड, ठीक है, इनसाइड जो है किसी भी स्फीयर के इनसाइड फील्ड डेंसिटी के टर्म में रख दिया हूँ। एक एक जब कैविटी नहीं बनी थी तब रखे थे, या जब कैविटी बन गई तो कैविटी का रख दिए। तो यहाँ से जो चीज़ कॉमन बन रहा है उसको कॉमन ले लो, तो यहाँ से minus four pi rho capital G by three common आ जाएगा और यह आ जाएगा आर वन वेक्टर और यहाँ से माइनस आर टू वेक्टर, ठीक है, ये क्लियर है, माइनस फोर बाई थ्री यहाँ से कॉमन लिए, तो यहाँ से R one vector, R one vector minus R two vector. अब यहाँ जो ट्रायंगल बना है उस ट्रायंगल को देखो, यहाँ से जो ट्रायंगल बना है उस ट्रायंगल को देखो, तो यहाँ सेंटर सी वन था, तो ये, ये वेक्टर एल वेक्टर था और ये यहाँ से कैविटी थी तो ये आर टू वेक्टर था और ये यहाँ से वेक्टर जो आने वाला ज्वाइन करने वाला ये आर वन वेक्टर था। अब ट्रायंगल रूल यहाँ लगाओगे तो जो एल वेक्टर है बराबर होगा L vector plus L vector plus R two vector का सम बराबर होगा आर वन वेक्टर के सम के। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ से जो एल वेक्टर आ जाएगा वो वेक्टर आ जाएगा R one minus R two vector. बात आ रही समझ में? अब ये वैल्यू ले जाके हमें रख दूं तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जब कैविटी बन चुकी है तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाएगी minus four pi rho capital G की पावर थ्री और ये R one minus R two L vector. L vector क्या है, दोनों सेंटर के बीच का डिस्टेंस। अब अच्छी बात यह है कि ये जो वेक्टर आया नेट इलेक्ट्रिक फील्ड कैविटी के अंदर, वो जो एल वेक्टर आया उसके अपोजिट आया। क्यों? क्योंकि ये वाली जो चीज़ है, ये वाली चीज़ वो क्या है भाई, ये मैग्नीट्यूड है, तो ये मैग्नीट्यूड है और इसके अपोजिट आ रहा है, समझ रहे हो ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर जो नेट फील्ड आएगा कैविटी का, वो कैविटी का फील्ड आर कांस्टेंट है, ये पूरा फैक्टर क्या है भाई, कांस्टेंट है, ये पूरा फैक्टर क्या है, कांस्टेंट है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इनसाइड कैविटी, इनसाइड कैविटी जो होती है वो फील्ड जो होती है, फील्ड इज कांस्टेंट, मतलब ग्रेविटेशनल फील्ड इनसाइड कैविटी जो है वो कांस्टेंट होगी, both in magnitude and direction, both in magnitude, both in magnitude and direction. Constant field का मतलब यही होता है भाई, डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों में कांस्टेंट आ रही है। बात आ रहा समझ में? तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं एक स्फीयर बनाऊं, फिर से अच्छे से देखो, यहाँ से एक स्फीयर बनाऊं और इस स्फीयर के अंदर एक कोई कैविटी क्रिएट कर दूं यहाँ पर, चलो इस स्फीयर के अंदर अगर मैं कोई कैविटी क्रिएट कर देता हूँ, ये, ये कैविटी, और अब इस स्फीयर का सेंटर ये है और ये पोजीशन वेक्टर है, तो ये जो पोजीशन वेक्टर, ये वाला वेक्टर है एल। अब यहाँ पर जो नेट फील्ड आ रहा होगा इस एल के ऑपोजिट आएगा, जो नेट फील्ड आएगा वो एल के ऑपोजिट आएगा, ऐसे आएगा। कैविटी के अंदर जो नेट फील्ड आएगा उसकी अपोजिट आएगा ये ई नेट, और उसकी डायरेक्शन फिक्स होगी और मैग्नीट्यूड भी फिक्स होगा, जिसकी वैल्यू होगी minus four pi rho capital G upon three L की वेक्टर ये वाला। बात समझ में आ गया। तो इनसाइड कैविटी जो फील्ड होती है वो कांस्टेंट होती है, जबकि सॉलिड स्फीयर के अंदर देखोगे, अगर कोई सॉलिड स्फीयर है तो उसके अंदर जो फील्ड है, इनसाइड अगर फील्ड देखोगे, ये सॉलिड स्फीयर है तो सॉलिड स्फीयर है, और इनसाइड अगर कोई फील्ड आर डिस्टेंस पर देखोगे, ये सॉलिड स्फीयर है और इसके अंदर अगर आप एक कैविटी नहीं बनाए हो, एक सॉलिड स्फीयर के आर डिस्टेंस पर जाओगे तो यहाँ पर पॉइंट जो फील्ड होती है वो वेरिएबल होती है, ऐसे होती है। आर डिस्टेंस पर जो फील्ड होती है वो ऐसे होती है, सेंटर की तरफ ऐसे होती है, और आर डिस्टेंस पे जो फील्ड की वैल्यू आ, जा, आ जाती है वो minus four pi rho capital G R vector upon three ये वाली आ जाती है। तो ये मैग्नीट्यूड में कॉन्स्ट फिक्स डिस्टेंस पे मैग्नीट्यूड में कांस्टेंट है पर डायरेक्शन में वेरिएबल है, ठीक है। तो बात आई होप कि ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गया होगा। तो आप अच्छे से नोट्स बना लेना प्रॉपर तरीके से, और कैविटी का कॉन्सेप्ट मैं बिल्कुल अच्छे से क्लियर कर दिया हूँ। Thanks for watching this video, take care, bye bye.